पूरा साल जब हमने मेहनत की हो, सारी डीपीपी लगाई हो, प्रैक्टिस शीट की, की हो, सारी बुक्स लगाई हो, रेगुलर क्लास गए हो, कोई क्लास ना छोड़ी हो, और उसके बाद जब एग्जाम दे उसे दूसरे दिन पता, दूसरे दिन बाद पता चले कि पेपर लीक हो गया और रिजल्ट आए तो उसमें इतनी गड़बड़ियां, तो जाहिर सी बात है गुस्सा सबको आता है। बहुत मेहनत करके साल, एक साल का इतना समय हमने बर्बाद किया है, आसान नहीं होता। 640-50 मार्क्स ला के भी घर वालों को अगर यह बोलना पड़े कि इस बार भी लग रहा मेडिकल कॉलेज नहीं मिलेगा, तो इससे ज्यादा दुख नहीं हो सकता। आप खुद सोचो, आपने साल भर मेहनत की और अब यह हाल हो रहा है। nta ने जो रात में बच्चों की लिस्ट जारी की थी उसमें 62 से लेकर 69 के बीच में जो बच्चे हैं, अब ध्यान सुनिएगा, 62 से लेकर 69 तक जो बच्चे हैं इनमें से इतने बच्चों की रैंक 1 है। अब टोटल 67 बच्चे हैं जिनकी रैंक 1 है, यानी कि 720 नंबर लाने वाले 67 बच्चे। आप सोच रहे हो 0% एरर, 100% एक्यूरेसी 67 बच्चों में। मैं माना पेपर सरल है, हमने भी बच्चों को पढ़ाया है और आपने भी बच्चों के रिजल्ट देखे होंगे, आप अपने क्लास में बैठते होंगे, आप रिजल्ट देखते होंगे, कितने बच्चे थे जो 600 से ऊपर आते थे और कितने बच्चों के 720 मार्क्स हमेशा मेंटेन रहते थे। जरा खुद सोच के बताओ, अचानक कहां से प्रकट हो गए कि इतने बच्चों के 720। चलो मान लिया, मान लिया, तुम्हें मान लिया कि तुमने कि तुम एकदम nta सही हो और तुम, तुम्हारी वजह से बच्चों के 720 मार्क्स आगे 67। फिर एक बात बताओ कि इन सबके शुरू के डिजिट कैसे सेम, सिर्फ लास्ट के 3 डिजिट में फर्क है। ध्यान से देखो, लास्ट के 3 डिजिट में डिफरेंस, बाकी सारी डिजिट सेम। और सबसे बड़ी बात, इन बच्चों को कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट क्लेम नहीं कर रहा, किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट में क्लेम नहीं कर रहा कि हमारे यहां से पढ़े हुए हैं। तो ये बच्चे बिना कोचिंग पढ़े, बिना सब कुछ किए 100% एक्यूरेसी के साथ मार्क्स लिए। और सबका सिर्फ पहला नाम ही है, सरनेम नहीं है, खुशबू, क्रिश, लक्ष्य, अंजलि, जानवी, प्रतीक, वैष्णो। ठीक, चलो ये भी मान लिया, ठीक है नहीं। अब दूसरी बात देखो, अब इनके मार्क्स आए हैं 718, इस बच्ची के मार्क्स आए हैं 719, ठीक, और ये सब ऊपर वाले 1 रैंक वाले। अब इन दोनों के जो बच्चों के मार्क्स आए हैं, अब इसके लिए nta जस्टिफिकेशन क्या दे रहा, देखो इधर कि nta received few representation. Few का मतलब सर कितना, 2, 4, 20, 10, 100, 80, 90, 500, 1000, 2000। अरे 24 लाख बच्चों ने एग्जाम दिया है सर, 1000 भी फ्यू है, 500 भी फ्यू है, 5000 भी फ्यू है, इन कंपैरिजन टू 23 लाख या 24 लाख। फ्यू कितना है सर, हमें ये तो बताओ कितने लोगों के रिप्रेजेंटेशन किया। NTA received few representations and court cases from the candidate, मतलब कैंडिडेट ने कोर्ट केसेस किए, ठीक।
किस चीज के लिए ये भी देखो, of NEET 2024 raising concern of loss of time, कि सर हमारे टाइम का लॉस हो गया, ठीक, during the conduct of examination on 5 मई, 5 मई को जो एग्जाम हुआ था उस दौरान हमारा समय बर्बाद हो गया, ठीक, बहुत बढ़िया। सच केसेस, यानी केस एक नहीं था सर, एक से ज्यादा केसेस थे। रिप्रेजेंटेशंस, यानी कि कुछ केसेस आए और कुछ रिप्रेजेंटेशन, और देखो चलाकी देखो, रिप्रेजेंटेशन एंड कोर्ट केसेस, यानी कि सभी ने कोर्ट केस नहीं किया था, यह भी बात पक्की हो रही है, वरना स्लैश करके ना लिखता। फिर देखो, were considered by NTA and the normalization formula. Sir ये कौन सा फॉर्मूला है जो समय को मार्क्स के इक्वल कर देता है, और बहुत सारे बच्चों का समय बर्बाद हुआ है। क्या सभी अगर कोर्ट में जाते क्या सभी को ग्रेस मार्क्स मिलते, और मिलते तो किस आधार पे मिलते, और ये नॉर्मलाइजेशन फॉर्मूला क्या है सबको बताइए, जो समय को इक्वल कर देता मार्क्स के। नॉर्मलाइजेशन, नॉर्मलाइजेशन रूल पहले भी फॉलो हुआ था, NEET 2016 में भी फॉलो हुआ था, 16 में एक नीट एग्जाम फर्स्ट हुआ था, फिर सेकंड हुआ था। तो जिन्होंने सेकंड फर्स्ट दे दिया वो चाहे तो सेकंड दे सकते हैं, नहीं दे सकते। अगर आप नीट सेकंड दोगे तो फर्स्ट आपका कैंसिल हो जाएगा। तब भी नॉर्मलाइजेशन से ही रिजल्ट बना था, उस साल भी कट ऑफ ज्यादा गई थी। अब देखो, लेकिन नीट सेकंड उस बार टफ आया था। Which has been devised, devised and adopted by the Honorable Apex Court vide its judgment dated 13 जून 2018, यानी कि 13 जून 2018 में कोई कोर्ट का जजमेंट आया था, उसके हिसाब से उन्होंने नॉर्मलाइजेशन फॉर्मूला लगाया, यानी कि पुरानी बात कर रहे हैं, अभी की वाली बात नहीं है। Was implemented to address the loss of time faced by candidates, candidates यानी कि दो नहीं और भी ज्यादा हो सकते हैं साहब, वरना लिख देते टू कैंडिडेट, थ्री कैंडिडेट, उन्होंने नंबर नहीं फिक्स किया कितने कैंडिडेट, ये तो हमें बताओ कितने बच्चों को आपने ग्रेस मार्क्स दिया। Of NEET UG 2014, the loss of examination time was ascertained, ठीक है, and such candidate were compensate with grace marks, यानी कि आप टाइम को ग्रेस मार्क्स से आप कंपनसेट कर रहे हो, इस वजह से इनके 718 और 719 आए। अब प्रश्न उठता है सर आपने कितने लोगों को ग्रेस मार्क्स दिए, कितने कैंडिडेट्स को आपने ग्रेस मार्क्स दिए, ठीक, और वो रूल सबको बताइए, फॉर्मूला जो आपने नॉर्मलाइजेशन रूल लगाया हुआ है ये बताइए। ऐसा तो नहीं है बहुत सारे 720 वालों को भी ग्रेस मार्क्स मिले हो, हो सकता है 720 वालों को भी मार्क्स मिले हो, क्यों हो सकता है? अब ध्यान से देखो, इधर बच्चों के जो ये सेम है, बहुत सारे स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सर इनका सेंटर भी सेम था, मैं इस पे क्लैरिटी मेरे को नहीं आइडिया, बट अगर इनका सेंटर भी सेम है, इनका एप्लीकेशन फॉर्म भी सेम है, रैंक भी आसपास हो रही है, तो हो सकता है सबको मिला हो ग्रेस मार्क्स।
क्योंकि टाइम लॉस हुआ होगा तो बहुत सारे बच्चों का हुआ, किसी एक का तो नहीं हुआ होगा, एक तो नहीं करने वाला। तो बहुत सारे बच्चों और कितने बच्चों को आपने ग्रेस मार्क्स दिए ये तो क्लियर करिए। आपकी दाल में कुछ तो काला है, ठीक। और देखो दूसरी बात सबसे इंपॉर्टेंट, भैया 14 जून को एग्जाम रिजल्ट पब्लिश होना था। आपकी nta की ऑफिशियल इंफॉर्मेशन ब्राउचर के ऊपर आपने लिखा था कि declaration of result on nta website 14 जून 2024। आज तक तो ऐसा हुआ नहीं, एडमिट कार्ड टाइम पे नहीं आता, ठीक है नहीं, कोई भी चीज लेट ही होती, फॉर्म लेट में भरा जाएगा, एडमिट कार्ड भी लेट आ रहा, और रिजल्ट आप 14 जून से पहले इलेक्शन वाले दिन पब्लिश कर देते हो। खुद सोचो, 14 जून से पहले कोर्ट भी कह देता है कि साहब आप रिजल्ट पब्लिश कर दो, वो जो पेपर लीक हुआ था उस पर चलता रहेगा। तो 14 जून को रिजल्ट पब्लिश करना था, इतनी भी जल्दी क्या थी, हम किसी को इतनी जल्दी नहीं थी, आपने इलेक्शन वाले दिन ही रिजल्ट पब्लिश कर दिया। और ये सारे सबूत, ये देखो जो ये लीक वाले पेपर वाले सबूत हैं, अब कहीं ना कहीं रियल भी लगते हैं, कुछ तो इसमें सच होगा। इस पे सीबीआई इन्वेस्टिगेशन क्यों नहीं हो रही, इस पे होनी चाहिए। हम यही चाहते हैं कि इन सब पे जल्दी से सीबीआई इन्वेस्टिगेशन हो और सच सामने आए लोगों के कि आखिर क्या है। ये देखो, ये सारी देखो, ये देखो, ये 15 मई की न्यूज थी कि नीट पेपर लीक मामले में सीबीआई जांच की मांग मांगी रह गई, आगे बढ़ी नहीं। इधर देखो नीट यूजी एग्जाम पेपर लीक, हमने बहुत सारी वीडियो बनाए थे इस चीज पे कि पेपर लीक हुआ है, पेपर लीक हुआ है, लेकिन बहुत लोग नहीं बोले। अगर आप नहीं बोलोगे तो कुछ नहीं होने वाला, यह भी जान लो। चुपचाप एक दिन आएगा, ठीक है नहीं, कि भैया पेपर, अ, रिजल्ट हो गया है, अब तो काउंसलिंग होगी, वो जी थोड़ा बहुत गड़बड़ी थी वो सही हो गई है, मैनेज हो गया है, बस। अगर आवाज उठाओगे तभी इस पे कुछ हो पाएगा, नहीं तो कुछ नहीं होगा, ये भी ध्यान रखिएगा। और nta का ये ऐसा नहीं है कि पहली बार हो रहा है, जब से nta करा रहा नीट का एग्जाम तब से गड़बड़ियां हो रही है। इससे पहले सीबीएसई वाले में भी गड़बड़ियां हुई थी, इट्स नॉट फर्स्ट टाइम। बाकायदा ये देखो सुबोध कुमार सिंह डायरेक्टर जनरल, उन्होंने nta से बोला था कि several candidate were caught by the state police after getting a tip off from their source. Several candidate were caught cheating inside the examination. और कितना साहब बोलते हो, खुद बोल रहे कि साहब किनके पास strong evidence, but we have not received any strong evidence of any alleged paper leak. ये nta ने बोला था, बट ये बोले थे कि चीटिंग हुई है, और कितने स्ट्रॉन्ग एविडेंस तुमको चाहिए, ठीक है नहीं। अच्छा, ऐसा पहले भी हो चुका है, इसने एआईपीएमटी 2015 को बिल्कुल सेम पैटर्न फॉलो कर रहा है। एआईपीएमटी 2015 में भी पेपर लीक हुआ था और nta ने एकदम मना कर दिया कि नहीं नहीं पेपर नहीं लीक हुआ है जी, सब ऐसे ही बोल रहे हैं। ये देखो, ठीक है नहीं, पेपर लीक से साफ मना कर दिया था, नो लीकेज ऑफ एआईपीएमटी 2015, साफ साफ मना कर दिया था 7 जुलाई को। ये देखो 7 मई को इसका प्रेस रिलीज आया था कि नहीं नहीं जी पेपर लीक नहीं हुआ। उसके बाद कोर्ट में पिटिशन फाइल की गई और पिटिशन जब फाइल की गई तो इसने कहा कि देखो इतने बच्चों का पेपर हम नहीं करा सकते। फिर बोला कि इतने बच्चों का पेपर इतनी जल्दी तो नहीं करा सकते कि 4 हफ्ते में। सुप्रीम कोर्ट ने कहा पेपर कराओ, पेपर लीक हुआ है।
तो इसने कहा कि नहीं नहीं पेपर नहीं हो पाएगा जी, इतनी जल्दी इतने बच्चों का नहीं करा पाएँगे। फिर कराया पेपर, ये देखो, ये 2015 18 जून 2015 का जागरण इंग्लिश का ट्वीट है कि impossible to reconduct AIPMT 2015 in four weeks, CBSE to Supreme Court, Supreme Court से बोला था। फिर बाद में देखो AIPMT 2015 exam to be reconducted on 25 जुलाई, मई में लीक हुआ, जुलाई में करा दिया एग्जाम साहब, वापस हुआ था लेकिन इतनी आसानी से नहीं हुआ था। उसके लिए बहुत सारे धरने प्रदर्शन दिए गए, पिटिशन फाइल हुई, बहुत लोग लड़े तब हुआ था, वरना वो तो पहले ही डिनाई कर चुका था भैया कि कोई लीक वीक नहीं हुआ। वो तो चाहता है कि जल्दी से इस पे पैनी फिर जाए, बस लोग चुप हो जाएँ और जो हो रहा है चल रहा है वो चलने दे, ठीक है ना। ये देखो AIPMT cheating, CBSE deny any paper leak, कोई पेपर लीक नहीं हुआ जी, सब चंगा सी, कुछ नहीं हुआ है, ठीक है नहीं। ये देखो ये 8 मई 2015 की खबर है, तुमको क्या लग रहा है, ठीक है नहीं। बाद में AIPMT 2015 to be reconducted on July 25 हुआ था, लेकिन इतनी आसानी से नहीं हुआ था, उसके लिए बोलना पड़ा था, लोगों ने आवाज उठाई थी तब जाके दोबारा से हुआ था, ठीक। सुप्रीम कोर्ट में केस गया था, सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ बोला था कि examination stands vitiated even if one student being benefited illegally, अगर एक भी स्टूडेंट को इलीगल बेनिफिट हुआ है तो दोबारा पेपर होगा, ठीक है नहीं। साफ साफ it is not possible to catch all the culprits and the that's why exam was cancel, इस वजह से एग्जाम कैंसिल कर दिया गया था, ठीक। ये देखो सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर लीव्स, ठीक है नहीं, हाँ जी, eight arrested for attempting to leak AIPMT paper in Varanasi. बेटा ये 2016 के पेपर की बात, ये मत सोचना किसी साल हिस्ट्री छूट गई, 2016 की कंडीशन है ये देखो, ठीक, ये तो 2015 का है, 2016 की बात है साहब। ये देखो नीट, जो नीट सेकंड हुआ था, टेस्ट सेकंड, नीट में दो हुए थे बेटा, 2016 में नीट वन और नीट टू हुआ था, नीट टू में भी पेपर लीक हुआ था, उस टाइम भी प्रेस रिलीज आई थी, ये देखो 25 जुलाई की, ये 2016 की, ठीक। उसमें भी साफ साफ इसने बोला कि देखो एक आधे सेंटर पे छुटर मुटर कोई खबर देखने को मिली, बट ऐसा कुछ हुआ नहीं है, ये साफ साफ लिखा था। देखो the material seized by Uttarakhand police from the person involved in cheating were provided to CBSE and the same was matched by the board with original question paper of NEET 2 and found that the seized material is entirely different from the original question paper of NEET 2. ये हर साल की कहानी है, ये आज की कहानी नहीं है, ये ध्यान रखना। ये नीट 2016 की बात। बाद में ये देखो ऐसे बच्चों ने बहुत सारा we want justice किया था, बट नीट 2016 दोबारा नहीं हुआ था क्योंकि ऑलरेडी दो बार हो चुका था। बट नीट 2015 हुआ था, नीट 2015 हुआ था, लोगों ने आवाज उठाई थी। ये देखो 2018 में भी भैया, ये 2018 का, 2018 में भी इसने चीटिंग के मामले में प्रेस रिलीज की थी।
तो ऐसा नहीं है पहली बार ये होता आ रहा है, शुरू से होता आ रहा है, कुछ ना कुछ ना कुछ ना घटना होती आ रही। अब 2015 में देख लो, 2015 की बात करूँ साहब, ठीक है नहीं, देखो 450 पे इकसठ हजार रैंक बननी, ये देखो 2016 का भी दिखा देता हूँ, 2016 का रिजल्ट देखो, 2016 में 443 मार्क्स पे रैंक थी इक्कीस हजार पाँच सौ सत्तावन, इक्कीस हजार पाँच सौ सत्तावन, और अब कहाँ पहुँच गई साहब ये इक्कीस हजार रैंक भाई साहब साढ़े छह सौ नंबर लाके भी नहीं आ रही, इतना डिफरेंस ला दिया। ठीक, देखो अगर इस पे हुआ है तो आवाज उठाओगे, बोलोगे, ट्वीट करोगे तभी बात बनेगी। अगर तुम्हें लग रहा है कि बिना बैठे बैठे चीजें हो जाए, नहीं होने वाली। आप अपने देखो इस टाइम कोई मिनिस्ट्री, अभी तो सरकार बन रही है, सरकारें, सरकार देखते हैं कौन आती है सेंट्रल में, लेकिन तब तक आप अपने आसपास जिस किसी भी मिनिस्टर को जानते हो, किसी को भी जानते हो, उनको टैग करो, जर्नलिस्ट को टैग करो, अगर जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं सो कॉल उनको टैग करो और री, री, री नीट के लिए बार बार बोलो। अगर री नीट नहीं, एटलीस्ट वो सीबीआई इंक्वायरी तो कराएँ, पहले सच तो सामने आए। हमें नहीं पता कि उसमें क्या हुआ क्या नहीं, हम नहीं बता सकते, बट हम कम से कम फेयर नीट चाहते हैं साहब। हम कम से कम इस बार फेयर नीट हो और अगली बार भी। और जिनके मार्क्स ज्यादा आ रहे हैं सोच रहे हैं कि हम क्यों बोले, तो विश्वास करो नीट पीजी आ रहा है, नीट पीजी का जाके इतिहास देख लो, वो भी बार बार लीक हो रहा है, वो ज्यादा परेशान है। तुम आज नहीं आवाज उठाओगे, कल तुम्हारे लिए भी कोई आवाज नहीं उठाएगा। तो मार्क्स कम आए रहे हैं या ज्यादा आ रहे, ये मैटर नहीं करता है। इतनी ज्यादा कट ऑफ जारी, अगले साल क्या तुम ले आओगे इतने नंबर? साढ़े छह सौ नंबर लाना मजाक की बात नहीं है। इस बार अपनी हालत देख लो। तो इसलिए एक ही रिक्वेस्ट करूँगा, दम लगाओ, ठीक है नहीं, और बोलो, बिना बोले बात नहीं बनेगी, आपको बोलना पड़ेगा। और ये देखो बच्चों के मैसेज आते हैं, मैं क्या जवाब दे दूँ यार, मेहनत की उन लोगों ने साल भर, साल साल भर मेहनत की, अब मार्क्स भी लेके आए 640, 650, 630, सबसे ज्यादा पिसा 610 से 650 60 के बीच में, और सबसे ज्यादा बच्चा इसी के बीच में, और हमने आवाज उठाई थी। ये देखो, ये मेरी फोटो है, ये देखो, ठीक है नहीं, नीट एग्जाम फिर से कराएँ, ये देखो तब हुआ था, ठीक है नहीं। तो मैं यही कहूँगा कि भैया we want justice, we want fair NEET, और फेयर नीट होना चाहिए। आप ज्यादा से ज्यादा रीट्वीट करें, ये दो टैगलाइन आप यूज कर सकते हैं, ठीक है नहीं, ये दो हैशटैग यूज करके आप बार-बार आवाज उठाएँ। और सभी लोगों से मैं बोलूँगा, चाहे वो कोचिंग इंस्टीट्यूट चला रहे हैं, चाहे वो स्टूडेंट हैं जिसके जब मार्क्स कम आ रहे हैं या ज्यादा आ रहे हैं, हम आपके साथ खड़े हैं, सब लोग मिलके एक साथ आवाज उठाएँगे तो ये आवाज एनटीए के कानों में गूंज उठेगी, और गूंजेगी तो इस पे एक्शन जल्दी होगा। बेटा अगर आप बोलोगे, सभी अपोजिशन पार्टियाँ इसके साथ बोलेंगी, कुछ लोग बोलेंगे, कुछ जर्नलिस्ट बोलेंगे, कुछ मिनिस्टर्स बोलेंगे, कुछ पॉलिटिशियंस बोलेंगे, तभी इस पे कुछ हो सकता है, वरना कुछ नहीं होने वाला, ठंडे बिस्तरे में चला जाएगा और चुपचाप काउंसलिंग हो जाएगी, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा कि कितने सारे बैकडोर से एंट्री हो गई। तो बस मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि we want justice. ठीक है बच्चों, बाकी जैसा भी कुछ अपडेट होगा मैं आपको बताऊंगा। Thank you.